नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। Uddhav Thackeray को एक के बाद एक झटका पे झटका लग रहा है। अब ऐसी स्थिति हो गई है कि लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद, ये चारों जगहों पर Uddhav Thackeray की संख्या शून्य होने वाली है। Uddhav Thackeray विधान परिषद के सदस्य हैं, उनकी सदस्यता भी खत्म होगी। उनके बेटे आदित्य ठाकरे जो विधानसभा के सदस्य हैं, उनकी सदस्यता भी खत्म होगी और उनके करीबी सहयोगी संजय राउत जो राज्यसभा में Uddhav Thackeray गुट के सांसद हैं, उनकी सदस्यता पर भी संकट आ गया है। वो भी अब राज्यसभा से बाहर निकाले जा सकते हैं। ऐसी स्थिति आ गई है कि Uddhav Thackeray जो Supreme Court में शिंदे गुट के 16 विधायकों के disqualification के लिए पिटीशन दायर किए थे, वो भी उनके ऊपर उल्टा पड़ रहा है। ये स्थितियां कैसे आई है, इसको समझने से पहले देखते हैं कि विधान परिषद में क्या हुआ जिसके कारण Uddhav Thackeray को अब परेशानी महसूस हो रही है। विधान परिषद में पहली बार शिंदे गुट की एंट्री हुई, यानी शिवसेना के ऊपर कब्जा होने के बाद, चुनाव आयोग के फैसले के बाद Eknath Shinde के शिवसेना में Uddhav Thackeray गुट के एक एमएलसी शामिल हुए। उन्होंने Uddhav Thackeray का साथ छोड़ दिया और विप्लव बाजोरिया जो कि Uddhav Thackeray के साथ खड़े थे, जिसके आधार पर Uddhav Thackeray ने चुनाव आयोग में बार-बार यह चैलेंज किया था कि राज्यसभा और विधान परिषद में जब Eknath Shinde के साथ एक भी सांसद या विधायक नहीं है तो शिवसेना पर अधिकार उन्हें क्यों मिलना चाहिए। अब विधान परिषद में भी Eknath Shinde के साथ एक आ गए हैं और उसके बाद Eknath Shinde ने रातों रात एक नया खेल कर दिया। उन्होंने विधान परिषद में उपसभापति नीलम गोरे को लेटर लिखा और रातों रात यह फैसला लिया कि विप्लव बाजोरिया को वहां पर मुख्य सचेतक यानी चीफ whip नियुक्त कर दिया जाए। नियुक्ति भी हो गई और अब रास्ता साफ हो गया कि विधान परिषद और विधानसभा दोनों जगह पर Uddhav Thackeray के साथ अभी जो विधायक हैं उन सबकी सदस्यता रद्द होगी अगर वो फिर से Eknath Shinde के साथ नहीं आते हैं तो, क्योंकि Supreme Court में भी जो disqualification का मसला चल रहा है वो Uddhav Thackeray Eknath Shinde सहित 16 विधायकों को की सदस्यता को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। लेकिन इस सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस की पीठ ने ऐसी बातें कह दी जिसके कारण फायदा Eknath Shinde को ही हो गया है। और एक Supreme Court में सुनवाई कैसे हुई, यह स्थिति कल ही साफ हो गई थी, क्योंकि disqualification का मामला तो Eknath Shinde गुट का था और टिप्पणी हुई जिससे Eknath Shinde को फायदा ही हो गया। और इस बीच जो विधानसभा और विधान परिषद का जो सत्र चल रहा है विधानसभा का महाराष्ट्र में, उसमें पहले ही Eknath Shinde ने कह दिया था कि अब whip जारी किया जाएगा और फिर विधानसभा में whip जारी कर भी दिया गया। भरत गोगावले जो विधानसभा में चीफ whip हैं शिवसेना के, उन्होंने whip जारी करके कह दिया था कि अगर सरकार के खिलाफ जाएंगे तो आपकी सदस्यता रद्द हो जाएगी। अभी जो स्थिति है विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा में और विधान परिषद में Uddhav Thackeray की, उसमें से 15 विधायक अभी उनके साथ विधानसभा में हैं, जबकि कल एक विधायक के शिवसेना का साथ जाने के पहले उनके पास 10 विधायक विधान परिषद में थे, लेकिन अब उसकी संख्या घटकर 9 हो गई है। दूसरी तरफ अगर लोकसभा में देखा जाए तो 18 लोकसभा सांसद टोटल शिवसेना के थे, जिसमें से 13 सांसद चले गए थे Eknath Shinde के साथ, 5 सांसद Uddhav Thackeray के गुट में बचे हुए हैं, जबकि राज्यसभा में 3 ही सांसद शिवसेना के हैं, तीनों के तीनों अभी Uddhav Thackeray के साथ हैं। उसमें से अनिल देसाई और दूसरे प्रियंका चतुर्वेदी और तीसरा Uddhav Thackeray के बेहद करीबी संजय राउत हैं। अब इन चारों जगहों पर खेल कैसे होगा, ये Supreme Court के रास्ते तय हुआ, क्योंकि Supreme Court में जब सुनवाई चल रही थी disqualification के मुद्दे पर तो दोनों तरफ से दलीलें पेश की गई और फिर उसके बाद जस्टिस ने कहा, जो टिप्पणी की वो बहुत महत्वपूर्ण थी। Supreme Court ने कहा कि अगर किसी विधायक सांसद के disqualification का मसला टेंथ शेड्यूल के आधार पर यानी दल बदल निरोधी विधेयक के आधार पर आता है तो उस कानून के आधार पर अगर स्पीकर ने कोई निर्णय लिया है तो स्पीकर का निर्णय मान्य माना जाएगा, आप उसमें दादागिरी नहीं कर सकते। यानी कि अगर whip जारी होता है तो कोई गुटबाजी नहीं चलेगी। अगर आप किसी और गुट के हैं और दूसरे गुट के लोग हैं तो इसके आधार पर आप ये नहीं कह सकते कि whip जारी किसी और गुट वाले ने किया है और हम चूंकि दूसरे फैक्शन में गुट में शामिल हैं तो हम उनके whip का पालन नहीं करेंगे। ये बात Supreme Court ने कही है और ये सुनवाई चल रही थी Uddhav Thackeray के उस याचिका पर जिसमें 16 विधायकों को डिस्क्वालीफाई करने की बात वहां पर की गई थी। लेकिन Supreme Court ने कहा कि जब कार्रवाई संसद में या विधानसभा में चल रही है तो उस समय आप ये नहीं कह सकते कि आप इस alliance के साथ हैं, आपको ये alliance पसंद नहीं है। अगर गठबंधन किसी का है तो उस गठबंधन का पालन करना पड़ेगा और आप अपने आप को अलग गुट के नहीं कह सकते। ये तो कहा गया था Eknath Shinde के लिए, क्योंकि ये मामला उस समय का था जब Eknath Shinde ने Uddhav Thackeray के खिलाफ बगावत कर दी थी और कहा था कि शिवसेना का अलायंस एनसीपी और कांग्रेस के साथ टूटना चाहिए। लेकिन अब जो स्थिति है वो पूरी बदली हुई है। उस समय की स्थिति में जब ये बात Supreme Court में चल रही थी तो तत्काल नीरज किशन कौल, जो Eknath Shinde के तरफ से वकील हैं, उन्होंने कहा कि ये बात विधानसभा की कार्रवाई के समय, यानी कि जब सेशन चल रहा हो, जब कोई सुनवाई चल रही हो, कार्रवाई हो रहा हो, तो उस समय के लिए है, क्योंकि सेशन के समय ही whip का जारी किया जाना होता है और उसी समय उसका पालन किया जाना होता है। लेकिन जब कोई सरकार या किसी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आए और वो सरकार उस अविश्वास प्रस्ताव का सामना ही ना करना चाहे, तो ऐसे में ये कहां तय होगा कि सदन से बाहर whip जारी किया गया। ये तो किसी मीटिंग के लिए होता ही नहीं है। और इसी पे सुनवाई चलने लगी, क्योंकि उस समय Uddhav Thackeray ने अविश्वास प्रस्ताव का पालन नहीं किया, वो उससे पहले ही इस्तीफा देकर बाहर चले गए। अगर उस समय वो अविश्वास प्रस्ताव का सामना करने के लिए विधानसभा में पहुंचते, वहां पर शिवसेना की तरफ से whip जारी किया जाता और Eknath Shinde के गुट के कोई भी विधायक उनके साथ नहीं होते, तो उनके खिलाफ whip के उल्लंघन का मामला चलता। लेकिन अब स्थितियां बदल गई है। इसके बारे में भी Supreme Court में यह बात उठाई गई। Supreme Court में नीरज किशन कौल ने कहा कि अब शिवसेना का पूरा का पूरा अधिकार चुनाव आयोग ने Eknath Shinde को दे दिया है। ऐसे में अगर whip जारी किया जाएगा तो सारे के सारे शिवसेना के सिंबल पर चुनाव लड़े हुए और उस चुनाव को जीत कराने वाले लोगों को ये तय करना होगा कि वो उनके साथ हैं या फिर whip का उल्लंघन करते हैं। अगर whip का उल्लंघन किया गया तो कार्रवाई होगी, एक्शन होगा और उसके बाद उनकी सदस्यता खत्म होगी। अब सवाल उठता है कि whip का उल्लंघन कैसे होगा, क्योंकि अभी विधानसभा के सत्र के दौरान whip जारी हो चुका है और उसके बाद अगर Uddhav Thackeray गुट के पंद्रह एमएलए whip का पालन नहीं करते हैं तो ऐसे में स्पीकर राहुल नार्वेकर के पास यह भेजा जाएगा कि इन लोगों को डिस्क्वालीफाई किया जाए और फिर स्पीकर उन्हें डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। और अभी Uddhav Thackeray गुट के लोगों का मानना है कि ये लोग whip का पालन नहीं करेंगे, चाहे इन्हें फिर से Supreme Court जाना पड़े। इसी तरीके से विधान परिषद की ही बात है और वहां भी अब चीफ whip Viplav Bajoria को नियुक्त कर दिया गया है और वो भी whip जारी करेंगे। उसके बाद अगर विधान परिषद में जो Uddhav Thackeray गुट के नौ एमएलसी बचे हुए हैं वो उनका पालन नहीं करते हैं तो उनकी सदस्यता भी रद्द होगी और इसके अलावा लोकसभा और राज्यसभा में यही हाल होना है।
लोकसभा में जो स्थिति है अभी कि पांच सांसद अभी Eknath Shinde के खिलाफ हैं, उनकी सदस्यता के ऊपर भी संकट छा गया है। और दूसरे तरफ राज्यसभा में Eknath Shinde के साथ कोई नहीं है, लेकिन फिर भी संसदीय दल का नेता गजानन कार्तिकर को नियुक्त कर दिया गया है और उन्हें अधिकार दिया गया है कि राज्यसभा लोकसभा दोनों के स्तर पर वो कार्रवाई करें। उन्होंने मुलाकात भी की संसदीय कार्य मंत्री से और इस बात के लिए अब तैयारी हो रही है कि राज्यसभा में तीनों के तीनों सांसद अनिल देसाई, प्रियंका चतुर्वेदी और संजय राउत, उन्होंने अगर whip का उल्लंघन किया तो इसका मतलब है कि उनकी सदस्यता भी खत्म होगी। और लोकसभा में भी जो पांच सांसद बचे हुए हैं Uddhav Thackeray के, वो भी अगर Eknath Shinde के साथ नहीं आए या फिर whip का उल्लंघन किया तो उनकी सदस्यता भी खत्म हो जाएगी। यानी कि लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद, ये चारों जगहों पर अब Uddhav Thackeray शून्य पर आने वाले हैं। वो खुद एमएलसी हैं, उनकी सदस्यता भी खत्म होगी और उनके बेटे आदित्य ठाकरे जो एमएलए हैं उनकी सदस्यता भी खत्म कर दी जाएगी, क्योंकि इस बार एग्जेम्पशन नहीं है Eknath Shinde के तरफ से। जो whip जारी किया गया है उसमें भी कहा गया था कि इस बार आदित्य ठाकरे के खिलाफ भी कार्रवाई की अपील की जाएगी और उन्हें भी नहीं बख्शा जाएगा। तो मतलब साफ है कि अब Uddhav Thackeray पार्टी और सिंबल तो खो चुके हैं, अब बचे खुचे विधायक सांसद जो उनके हैं वो भी या तो Eknath Shinde के साथ जाने को मजबूर होंगे या फिर अगर वो नहीं जाएंगे तो उनकी सदस्यता खत्म होगी। राज्यसभा का अगर तीन सांसदों की सदस्यता खत्म होती है, फिर से चुनाव होता है, तो Uddhav Thackeray के पास एमएलए ही नहीं है तो वो राज्यसभा में भेज क्या पाएंगे। संजय राउत भी जाएंगे, प्रियंका चतुर्वेदी भी जाएगी और ऐसी स्थिति हो गई है कि Uddhav Thackeray अब सड़क पर आ जाएंगे। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।